Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे 19 अप्रैल 2019 के current affairs के बारे में। सो फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें जो है current affairs से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उनके लिए जो है ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। और साथ ही साथ जो है ये हमारे current affairs वन लाइनर होंगे, जहां पर आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, which organisation releases world press freedom index every year, यानी कि कौन सा संगठन हर साल विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक जारी करता है। तो वो ऑर्गेनाइजेशन है reporters without borders. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second, what was India's rank in the world press freedom index 2019, यानी कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 में जो है भारत की रैंक क्या थी? तो भारत की रैंक थी 140। अगर हम 2018 की बात करें तो उस समय जो है भारत की रैंक थी 138, लेकिन इस बार जो है भारत की रैंक है 2019 में 140, यानी कि इंडिया जो है लास्ट ईयर के कंपेयर में दो पायदान नीचे आ गया है। इसका रीज़न ये है कि इंडिया में जो है जर्नलिस्ट के अगेंस्ट जो है वायलेंस होती है, जिसमें जो है पुलिस वायलेंस भी शामिल है, माओवादियों द्वारा की गई हिंसा भी शामिल है, क्रिमिनल ग्रुप्स और करप्ट पॉलिटिशियंस द्वारा की गई हिंसा भी जो है इसमें शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number third, who has become the first Indian women scientist to be selected in the fellow of Royal Society in 358 years, यानी कि 358 वर्षों में रॉयल सोसाइटी के साथी में चुनी जाने वाली पहली भारतीय महिला वैज्ञानिक कौन बनी है? तो उन साइंटिस्ट का नाम है गगनदीप कंग, जो कि भारत की पहली वुमेन साइंटिस्ट हैं जो कि सिलेक्ट हुई हैं fellow of Royal Society, in short में FRS London के लिए। क्वेश्चन नंबर 4 है, the Supreme Court has determined which illness as a ground to spare death row convicts from the gallows, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्धारित किया है कि कौन सी बीमारी एक मौत के रूप में फांसी के दोषियों को मौत की सजा दे सकती है। तो वो बीमारी है मेंटल इलनेस, यानी कि मानसिक बीमारी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5, which nation has successfully launched its first satellite into space under Japan's birds project, यानी कि जापान के बर्ड्स प्रोजेक्ट के तहत किस राष्ट्र ने सफलतापूर्वक अपना पहला उपग्रह प्रक्षेपित किया है? तो वो नेशन है नेपाल, जहां पर जो है नेपाल ने अपना पहला satellite Nepali Sat 1 United States के वर्जीनिया स्पेस से जो है ये सैटेलाइट लॉन्च किया है नेपाल ने। ये सैटेलाइट जो है नेपाली साइंटिस्ट द्वारा जो है डेवलप्ड किया गया है। nepali sat 1 ये जो है एक लो ऑर्बिट सैटेलाइट है और साथ साथ जो है ये satellite birds project of the Japanese Kyushu Institute of Technology के अंडर आता है।
क्वेश्चन नंबर 6 है, which astronauts is soon going to set a new record for longest single space flight by a women? यानी कि कौन से अंतरिक्ष यात्री जल्द ही एक महिला द्वारा सबसे लंबे समय तक एकल अंतरिक्ष यान का नया रिकॉर्ड स्थापित करने जा रहे हैं? तो उन महिला का नाम है Christina Koch. Question number 7 है, Jaideep Sarkar has been appointed as India's next high commissioner to which nation? यानी कि jaideep sarkar को किस राष्ट्र के लिए भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? तो jaideep sarkar को जो है अपॉइंट किया गया है India's next high commissioner to South Africa, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर है साउथ अफ्रीका। क्वेश्चन नंबर 8 है, which countries peace keepers were awarded medals of honour for their supreme dedication and sacrifices in South Sudan under the UN mission in South Sudan? यानी कि किस देश के शांति सैनिकों को दक्षिण सूडान में संयुक्त राष्ट्र मिशन के तहत दक्षिण सूडान में उनके सर्वोच्च समर्पण और बलिदान के लिए पदक से सम्मानित किया गया है? तो वो कंट्री है इंडिया। क्वेश्चन नंबर 9 है, which company recently announced its plans to shut down operations in China? यानी कि हाल ही में किस कंपनी ने चीन में परिचालन बंद करने की अपनी योजना घोषणा की है? उस कंपनी का नाम है amazon. सो फ्रेंड्स, हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है question number 10, Indian ships will participate in the international fleet review 2019 in which country? यानी कि भारतीय जहाज किस देश में अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू 2019 में भाग लेंगे? सो फ्रेंड्स, भारतीय जहाज चाइना देश में अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू 2019 में भाग लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें जो है हमने 19 अप्रैल 2019 के current affairs को कवर किया। नेक्स्ट वीडियो जो आपको जल्दी चैनल पर मिल जाएगी। So thank you friends for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन का ऑप्शन आता है, आप उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि हम नेक्स्ट टाइम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन जो है आपको मिल जाए।